हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं Byju's Bengal women's T twenty series की जो अगला मैच आज खेला जाएगा MSCW versus MBCW के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करने वाला हूं आज बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से प्लेयर आज आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे, दोस्तों सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको दोस्तों इस मैच के अंदर कंप्लीट चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा भाइयों। मोटिवेशन के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना ताकि जितने भी इन्फॉर्मेशन है दोस्तों आपको सही तरीके से मिल पाए। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाइयों। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा दोस्तों आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके भाइयों एक बार हमें सपोर्ट जरूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पर ना दोस्तों आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, जैसे आप यहाँ पे मोर के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं लिंक इस प्रकार आपको मिल जाएगा। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करोगे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा टेलीग्राम ग्रुप में, आप एक बार ज्वाइन जरूर से ज़रूर कर लेना। तो चलिए अब इन्फॉर्मेशन की ओर आगे बढ़ेंगे भाइयों। ये जो मैच रहेगा आठ पैंतालीस में ये सुबह ये मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। ग्राउंड आपको पता है दोस्तों, ज़्यादा ग्राउंड पे बातें नहीं करेंगे हम लोग। शुरू से हम लोगों ने इस सीरीज को कवर करा है। लो स्कोरिंग पीछे आपको पता है सौ रन के अराउंड, उससे भी कम स्कोर देखने को मिलता है इस ग्राउंड पे। बाकी अभी तक देखोगे दोस्तों इस वेन्यू पे इस सीरीज के आठ मैचेस हो चुके हैं। फर्स्ट बैटिंग टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पे जिसने भी पहले बल्लेबाजी करा है टॉस जीतकर छः मैचेस जीता है और सेकंड बैटिंग टीम दो मैचेस जीता है। यहाँ पे MSCW के जो टीम है भाइयों अभी तक देखेंगे, देखो ये चीज़ से आपको क्या पता चला, ये चीज़ का मतलब है कि दोस्तों ये जो रिकॉर्ड्स मैंने आपको शेयर किया कि जो भी टीम टॉस जीतेगा तो सबसे पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय ले सकता है, क्योंकि इनके जीतने की प्रोबेबिलिटी भी ज़्यादा है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। बाकी MSCW के टीम अभी तक तीन मैचेस खेल चुका है। पहला मुकाबला के ए सी डब्ल्यू के खिलाफ हुआ था, लेकिन MSCW की टीम इस रन को चेजिंग करते हुए जीता है दोस्तों। सेकंड मैच भी चेजिंग करते हुए जीता है और लास्ट मैच की बात करेंगे तो यहाँ पे भी जीतते हुए आ रहे हैं, एक सौ दस का टारगेट सेट करा था। यानी तीन के तीनों मैचेस अभी तक देखोगे MSCW की टीम जीतते हुए आ रहे हैं M D sport S M D sporting club women की टीम। वहीं अगर आप देखेंगे MBCW की टीम का रिकॉर्ड्स, यहाँ पे मोहन बगान एसी वोमेन्स की टीम का रिकॉर्ड जो कि दो मैचेस अभी तक खेला है। ठीक है, पहला मुकाबला एक सौ सैंतीस का टारगेट दिया था, यहाँ पे विन करा है। सेकंड मैच भी विन करा है दोस्तों, दो मैचेस खेला, दोनों के दोनों मैचेस जीतते हुए आ रहे हैं।
चलिए अब बैटिंग ऑर्डर की ओर आगे बढ़ेंगे जो आपके सबसे ज़्यादा काम आएंगे। सबसे पहले अगर आप देखोगे द्योति पॉल का रिकॉर्ड, ये ओपन करती है दोस्तों, तीन मैचेस खेली है, पहले मैच के अंदर पंद्रह रन स्कोर किए, फिर दस रन, फिर तीन रन। ये खिलाड़ी अभी तक देखेंगे तीन मैच के अंदर ट्वेंटी एट रन स्कोर कर चुके टीम के ओपनर बैट्समैन है। इनके साथ अगर आप देखेंगे अंकिता बर्मान ओपन करने के लिए आती है, पहले मैच के अंदर फोर्टी सिक्स रन स्कोर किए, फिर नौ रन, फिर यहाँ पे उन्नीस रन। ये दोनों के दोनों ओपन करती है दोस्तों MSC W की टीम की तरफ से। ये ओपनर बैट्समैन है, इनको अपने टीम के अंदर जरूर से जरूर ट्राई करना है। बाकी प्रीति मॉडल का रिकॉर्ड फर्स्ट राउंड पे खेलती है, पहले मैच के अंदर पंद्रह रन स्कोर किए, फिर चार रन बनाई थी, कोई विकेट नहीं मिला, फिर इक्कीस रन। तीन मैच के अंदर टोटल अभी तक देखेंगे तो चालीस रन बना चुकी है। बाकी दीपा दास सेकेंड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर चार रन स्कोर किए, फिर सात रन, फिर चौबीस रन। तीन मैच के अंदर टोटल पैंतीस रन अभी तक बनाई हुई है। गौहर सुल्ताना का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर यहाँ पे दो विकेट, फिर एक विकेट निकाले भाइयों। तीन मैच के अंदर टोटल अभी तक तीन विकेट निकाल चुकी है। प्रिया पांडे पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर तीन विकेट, फिर यहाँ पे उन्नीस रन बना के दोस्तों यहाँ पे एक विकेट निकाले। तीन मैच के अंदर टोटल उन्नीस रन बना के छह विकेट निकाल चुके। चार ओवर इनका फिक्स है, इनको एज ए बॉलर तो अपने टीम के अंदर जरूर से जरूर ट्राई करना दोस्तों। बाकी यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे श्रेयसी एच का रिकॉर्ड, जो कि पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहे थे, फिर तीन विकेट, टोटल तीन मैच के अंदर चार विकेट निकाल चुकी है, फास्टर गेंदबाज है। बाकी तपटी पॉल पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहे थे लगातार दो मैच के अंदर। मेघा घोष स्टार्टिंग के दो मैच के अंदर फ्लॉप रही थी, लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाली हुई है। बाकी मालिका रॉय पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर यहाँ पे एक विकेट, लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रही है। वहीं अगर आप देखेंगे सुष्मिता पॉल का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर अट्ठारह रन बनाई थी, कोई विकेट नहीं मिला, फिर उन्नीस रन स्कोर की, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला है। तीन मैच के अंदर टोटल थर्टी फोर रन बना चुकी है। अब देखो स्टार्टिंग ओवर पे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे सुष्मिता पॉल और यहाँ पे प्रिया पांडे, ये दो गेंदबाज आपको स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। ध्यान रखना, स्टार्टिंग ओवर बोलने का मतलब ये है कि पावर प्ले के दौरान एक से चार ओवर जो गुजरता है दोस्तों, लगभग आपको इसी दौरान ये दो गेंदबाज बॉलिंग करते हुए दिखेंगी। बाकी प्रिया पांडे और यहाँ पे दोस्तों गौहर सुल्ताना, ये दो गेंदबाज हैं जो कि आपको डेथ ओवर पर यानी कि सोलह से लगभग बीस ओवर तक के गेंदबाजी में आपको ये दो बॉलर आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगी। अब देखो बेंचेस में अगर आप देखेंगे मेघना विश्वास, जानकी सरकार यहाँ पे दोस्तों तेरक टाटा, ये जो तीन प्लेयर जो आप देख रहे हैं ये तीनों प्लेयर आज आपको बेंचेस में नजर आने वाली है MSC W की टीम की तरफ से। बाकी भाई जो आप बैटिंग ऑर्डर देख रहे हैं दोस्तों, लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएंगे, लेकिन MSC W की टीम की तरफ से अगर आप देखेंगे तो धारा गुज्जर आपको ओपन करते हुए दिखेंगी। लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, पहले मैच के अंदर थर्टी टू रन स्कोर किए, एक विकेट निकाली, फिर बारह रन बनाई थी। दो मैच के अंदर टोटल चवालीस रन बना के एक विकेट निकाल चुकी है दोस्तों। बाकी यहाँ पे अगर आप देखोगे शमिता अधिकारी का रिकॉर्ड, इनको तो हम लोग कैप्टनसी के लिए ट्राई करेंगे, ओपन करती है प्लस चार ओवर इनका फिक्स है। दो मैच के अंदर टोटल सैंतालीस रन बना के एक विकेट निकाल चुकी है। पहले मैच के अंदर एक रन बनाई थी, कोई विकेट नहीं मिला, फिर छियालीस रन बना के एक विकेट। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के मामले में ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रियंका बाला पहले मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए तिहत्तर रन स्कोर किए, फिर यहाँ पे उनतीस रन बनाए। टीम का फर्स्ट राउंड का बैट्समैन है, बहुत बढ़िया बल्लेबाज है, इनको भी अपने टीम के अंदर जरूर ट्राई करना है आपको। बाकी यहाँ पे बात करें तो प्याली घोष का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर पंद्रह रन प्लस एक विकेट निकाले, फिर यहाँ पे चार रन कोई विकेट नहीं मिला। दो मैच के अंदर टोटल अभी तक उन्नीस रन बना के एक विकेट निकाल चुकी है।
तिथि दास पहले मैच के अंदर बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप, फिर छह रन प्लस दो विकेट। दो मैच के अंदर टोटल अगर आप देखेंगे तो छह रन बना के दो विकेट निकाले। पूजा रजक दो मैच के अंदर मात्र उन्नीस रन है, इनको ड्रॉप करेंगे। पहले मैच के अंदर आठ रन, दूसरे मैच के अंदर एक रन, तो इनको ड्रॉप करने वाले हैं। बाकी अगर आप देखेंगे ममानी रॉय का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर एक रन बनाई थी, कोई विकेट नहीं मिला, इनको ड्रॉप करेंगे दोस्तों। बाकी शमंता का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर तीन ओवर के गेंदबाजी में फ्लॉप, फिर एक ओवर के गेंदबाजी फ्लॉप रहा, इनको ड्रॉप करेंगे। बाकी दोस्तों इनको ड्रॉप करेंगे। दो ओवर का गेंदबाजी में कोई रिकॉर्ड नहीं रहा है दोस्तों। पंपा शिकार का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर एक विकेट, दूसरे मैच के अंदर दो ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाली। ऑफ स्पिनर है, दो मैचेस खेले, दोनों के दोनों मैच के अंदर इनको दो विकेट मिला हुआ है, तो इनको भी ट्राई करेंगे। बाकी कॉयल का रिकॉर्ड दोस्तों इनको ड्रॉप करने वाले हैं, दो ओवर का बॉलिंग की थी, एक ही मैचेस खेली, फ्लॉप रही है। और वहीं अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे सेंटपीटा का रिकॉर्ड, ये जो प्लेयर सेंटपीटा पत्रा जो कि दो ओवर तीन ओवर का बॉलिंग की थी और दो विकेट निकाली, एक ही मैचेस खेले। लेकिन ध्यान रखना कि अगर इस मैच के अंदर ये लाइनअप में रहती है एमबीसी की डब्ल्यू की टीम की तरफ से, तो फिर ये आपके लिए इंपॉर्टेंट गेंदबाजों में से शामिल होगा। अब स्टार्टिंग ओवर पे देखेंगे तो तिथि दास और यहाँ पे दोस्तों संबिता पटरा, ये जो दो बॉलर आप देख रहे हो स्टार्टिंग ओवर पे, यानी कि एक से चार ओवर तक की गेंदबाजी में लगभग आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगी। और वहीं डेथ ओवर में देखेंगे प्याली घोष यहाँ पे तिथि दास, ये दो गेंदबाज हैं जो सोलह से लगभग चार यहाँ पे बीस ओवर यानी कि डेथ ओवर के दौरान आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगी। बाकी बेंचेस प्लेयर में दोस्तों एक ही खिलाड़ी है जो कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये खिलाड़ी आपको नजर आएंगे आज बेंचेस में। बाकी जो आप देख रहे हैं MSC-W और यहाँ पे MBC-W के टीम की तरफ से लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिल जाएगा भाइयों। यहाँ पे आपको जो भी बैटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों मैंने आपके लिए अभी एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है, चलिए टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो सबसे पहले शुरुआत करते हैं दोस्तों विकेट कीपर से। यहाँ जो है ना डी पॉल आपके लिए बेस्ट रहेगा, दिवती पॉल जो कि टीम के ओपन करेंगे दोस्तों। तीन मैच के अंदर टोटल 28 रन स्कोर कर चुके हैं दोस्तों, ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके लिए। बाकी अगर आप देखेंगे प्रियंका बाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, टीम के फर्स्ट राउंड का बैट्समैन है, दो मैच के अंदर टोटल 102 रन बना चुकी है। तो ये दो खिलाड़ी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले विकेट कीपिंग सेशन में। रिकॉर्ड्स के हिसाब से देखेंगे, विकेट कीपिंग के हिसाब से देखेंगे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाकी देखो यहाँ पे बैटिंग में तीन बैट्समैन को मैंने लिया हुआ है, जिसमें से MSC-W के टीम की तरफ से दो प्लेयर है। इन दोनों का रिकॉर्ड बहुत ही बढ़िया है, टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन दोस्तों। बाकी यहाँ पे एस अधिकारी को मैंने लिया हुआ, आपको पता है कैप्टनसी के लिए इस खिलाड़ी को सिलेक्ट करेंगे। इनका सिलेक्शन कम है, मुझे पता है दोस्तों कैप्टनसी के लिए भी कम होगा, लेकिन इनको कैप्टनसी के लिए लेने के पीछे बहुत सारे कारण है। पहले अगर आप देखेंगे तो जिस प्रकार का ये खिलाड़ी है अभी तक अच्छा पॉइंट्स दी हुई है, साथ ही साथ ये बॉलिंग भी करती है, ठीक है। टीम के ओपनर बैट्समैन प्लस चार ओवर इनका फिक्स रहेगा, तो कैप्टनसी के लिए इनको ट्राई करेंगे चाहे सिलेक्शन जो भी हो। ऑलराउंडर में दोस्तों तीन ऑलराउंडर को मैंने लिया हुआ, जी सुल्ताना बेस्ट रहेगा, धारा गुज्जर को ट्राई करेंगे दोस्तों। और यहाँ पे MBC-W की टीम की तरफ से दो खिलाड़ी जो कि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करेंगे, मैंने इन तीन ऑलराउंडर को अपने टीम के अंदर जगह दिया हुआ है, जैसे कि मैंने आपको रिकॉर्ड्स में बताया था। बाकी बॉलिंग में तीन बॉलर है, पी पांडे को मैंने लिया हुआ है, एम रॉय, ये दो गेंदबाज MSC-W के टीम की तरफ से। बाकी पी सरकार को मैं ट्राई करूंगा, ये भी अपने स्पेल के चार ओवर बॉलिंग कंफर्म करते हुए दिख जाएंगे। टीम प्रीव्यू आप मेरा देख सकते हैं। कैप्टनसी के लिए मैंने कहा था कि एस अधिकारी को ट्राई करेंगे, अगर आप चाहें तो वाइस कैप्टनसी के लिए ए बरमान को ले सकते हैं, इनका रिकॉर्ड बढ़िया है, या फिर चाहे तो आप डी गुजर को ट्राई कर सकते हो। ये दोनों का रिकॉर्ड भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के मामले में बहुत बेस्ट है।
तो अभी इस टीम को आप लोग सेव कर लो भाई और लाइनअप का वेट कर लेना। अगर एक दो प्लेयर चेंज भी होता है तो मैं फाइनल टीम आपको अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो टेलीग्राम ग्रुप से आपको जुड़े रहना है भाइयों। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप को। बाकी भाइयों अगर आपको वीडियो से हेल्प मिलता है ना, हम रेगुलर वीडियो डालते हैं आपके लिए दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना। बाकी मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में और भी इसी प्रकार इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक बने रहें, शुक्रिया।